कारी अबरार जमाल सहाब आयोध्या से वापस क्या कुछ लेकर लोटे हैं वो हम आपको दिखाएंगे ये जो तमाम जो परशाद है कुछ चीजें हैं जो इनको आयोध्या से मिली है और जब ये प्राण परतिस्था में शामिल हुए थे तो वहाँ पर इनको सम्मानित जो है किया गया है कुछ किताबे भी हैं यहाँ पर और ये परशाद है प्राण परतिस्था का जो महाँ पर सभी व्याइपी लोग जो पहुँचे थे उनको महाँ पर मिला है कहीं चीजे और बी हैं जो परशाद के रूप में इनको प्राप्त हुई हैं और कुछ किताबें हैं कितना खुशी मिल लेगे आपको इन सब चीजों को देखकर अपने बास देखे सब मेरे लिए किसी एवाड से कम नहीं है जाहिर है इतनी बड़ी आबादी में हमें निमंतरन मिलना ही हमारे लिए बड़ी बात है और मैं शुक्रिया दा करूंगा ट्रस्ट के तमाम लोगों का तमाम सनातनियों का कि उन लोगों ने एक विशेस कारी करम को सालों बाद जो एक कारी करम हुआ परान परतिस्टा का इसको भी सिर्फ इसलिए अकेले नहीं मनाया ताके कहीं न कहीं गंगा जमना तैजी पर दबा ना लग जाए इसको भी मिल जूल करके मनाया है जहां एक तरफ तमाम सादू संतों को बुलाया गया वहां कारी अबरार जमालों को भी बुला करके सम्मानित किया गया इज़त बक्षी तमाम चीजे भेंट की गई ये मेरे लिए वाकिए एक बड़ी बात है क्या क्या है कुछ दिखाएंगे अपने हाँ से उठागर क्या क्या चीजे है यहां पर यह देखे ये अंगोठी है सोने की और ये गंगा जल है या शाद गुलाब जाद क्या है कुछ लिक्विड है कोई बात है हाँ और ये खाने का कुछ समान है इसमें और इसमें भी कुछ बहतरीन चीज़ है और ये क्या है शाद ये दीप है शाद दीपक है शाद इतलका और इसमें परशाद है ये पुस्तके हैं और ये कलिंडर है और कहीं सामान इसके अंदर है और और पुस्तके हैं और एक कहीं सारी चीजे हैं बहुत सारी चीजे मिली हैं तो आनन आ रहा है आपको जी बिलकुल जाहर सी बात है ये हिंदुस्तान की खुबसूरती है कि कोई भी कारी करम यहां अकेले नहीं किया जाता यहां तमाम लोगों को सादू संतों के साथ में जो है एक मुस्लिम स्कोलर को भी बुला जाता है और ये उन लोगों के उपर मुँ के उपर तमाचा है जो लोग ये बात कहते हैं कि जब तमाम हिंदु इखटे हो जाते हैं तो उस बीच में एक मुसल्मान को जेशीराम कहना पड़ता है वहां इसका बिलकुल उलट देखने को मिला ने होता मिलने के बाद मेरे पास बहुत सारे फोन आए कि कारी साब आपको नहीं जाना वहां आपको वहां बेख़त किया जाएगा आपके माते पर तिलक लगा जाएगा आपको जबरदस्ती जेशीराम कहना पड़ेगा आपको मंदिर जाना पड़ेगा लेकिन मुझे वहां कुछ ऐसा महसूस नहीं हुआ वहां तमाम लोगों ने मुझे इज़त बख्शी किसी ने माते पर तिलक नहीं लगाया किसी ने जेशीराम कहने के लिए मजबूर नहीं किया तमाम लोगों ने इज़त दी, मैं तमाम लोगों को शुक्रियादा करता हूँ जो ये चित्र मिले हैं, वहाँ से आपको प्रतिमाई मिली हैं तो इनका आप क्या करेंगे, सजाएंगे अपने घरदफर में या क्या किया जायागा रखी जाएंगे मैं जगा जगा इसको भैंट करूँगा, जहां जहां मुझे लगेगा, जो मेरे शुबचिंटक हैं, मेरे अजीज हैं मेरे मुकरिब लोग हैं, मेरे मतालिकaltung हैं, तमाम लोगों को दूँँगा देखा आपने भी मैंने आप सब लोगों को परशाद खिलाए अपने हातों से और जहां जहां मुझे लगेगा मैं दूँगा उसको कारी अबरार जमाल सहाब काफी खूश है परशाद इनको वहाँ पर मिलाए कहीं चीजे जो है वो जो वहाँ पर भेट की गही थी जो लोग दर्शन के लिए आयते वी आईपी लोगों को जो जो समान दिया गा वो सब चीजे जो है कारी अबरार जमाल सहाब को भी मिली है जिसको पाकर वो काफी खूश है टीवी नान यूपी के लिए सारन पूर से विकास कबिल